Hello everybody, welcome to the YouTube channel of Government Girls College Taranagar once again. आज हम बीएससी सेकेंड ईयर का paper first Chordata and evolution शुरू करने जा रहे हैं। तो आज का अपना डिस्कशन रहेगा phylum Chordata and introduction. Phylum Chordata का जनरल इंट्रोडक्शन डिस्कस करेंगे। सो Chordata क्या है? तो जैसे हमने नॉन कॉर्डेट्स के अंदर पढ़ा था, एनिमल किंगडम को कई फाइला के अंदर डिवाइड किया गया है और इनमें से एक फाइला है Chordata. तो ये सबसे लास्ट phylum है एनिमल किंगडम का। इसको बालफोर ने 1880 के अंदर इस्टेब्लिश किया था। ग्रीक लैंग्वेज से दो वर्ड, ग्रीक लैंग्वेज के दो वर्ड से मिलकर बना है। पहला वर्ड है कॉर्डे, जिसका मतलब स्ट्रिंग या कॉर्ड, रस्सी या रज्जुक, और दूसरा एटा या ग्रुप। तो इनका नाम Chordata इसलिए पड़ा क्योंकि इनके बैक साइड में, इनकी पीठ के अंदर एक stiff supporting rod like structure, छड़नुमा संरचना पाई जाती है, जिसे हम क्या बोलते हैं, नोटोकॉर्ड। इस प्रकार कॉर्डेट्स ऐसे एनिमल्स होते हैं जिनके बैक साइड में नोटोकॉर्ड पाई जाती है। को-, phylum Chordata के वाला जो भी एनिमल्स बचते हैं, दूसरे जो फाइला है phylum Chordata के उनके अंदर जो भी एनिमल्स आते हैं उनको हम सिंपली क्या बोलते हैं, नॉन कॉर्डेट्स। इस प्रकार एनिमल किंगडम को ब्रॉडली दो ग्रुप्स के अंदर क्लासीफाई करते हैं, Chordata एंड नॉन Chordata. तो कॉर्डेट, phylum Chordata जो है ये है, अ, ड्यूटेरोस्टोम्स के अंदर सबसे बड़ा phylum है और यह मोस्ट इंपॉर्टेंट phylum है क्योंकि, अ, जो ह्यूमन बीइंग है वो खुद, खुद इसके अंदर आता है, इस वजह से ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग रहता है। और इसके अलावा इसके अंदर बहुत सारे लिविंग और एक्सटिंक्ट एनिमल्स भी इंक्लूड किए जाते हैं। तो अगर हम लिविंग, अ, इसके अगर सबसे बड़े अगर हम ग्रुप की बात करें तो वो है वर्टिब्रेट्स। इसका अधिकांश जो, अ, प्रोपोर्शन है वो वर्टिब्रेट्स के द्वारा बनाया जाता है, जिनके अंदर फिशेज, एम्फीबियंस, रेप्टाइल्स, बर्ड्स और मैमल्स आते हैं। इसके अलावा जो कुछ, अ, लेस वेल नोन जो, अ, एनिमल्स हैं, जो मरीन फॉर्म्स होते हैं, जैसे कि ट्यूनिकेट्स और लेंसलेट्स, वो भी किसके अंदर आते हैं, कॉर्डेट्स के अंदर। जैसे हम आगे पढ़ेंगे इसको दो पार्ट के अंदर, अ, दो ग्रुप्स के अंदर हम क्लासीफाई करेंगे, Protochordata and Urochordata. Diversity of chordates हम न्यूमेरिकल स्ट्रेंथ से स्टार्ट करते हैं। तो, अ, कॉर्डेट्स, अ, कॉर्डेट्स के अंदर जो सबसे लार्जेस्ट जो प्रोपोर्शन है वो फिशेज के द्वारा बनाए जाते हैं। तो लगभग, अ, fourteen, forty nine percent chordates fishes होते हैं। तो फिशेज को फिशेज के अंदर डिवाइड करते हैं। पहला होता है, अ, कॉन्ड्रिक्थीज, दूसरा ऑस्टिक्थीज। तो कॉन्ड्रिक्थीज की लगभग 900 स्पीशीज और ऑस्टिक्थीज की लगभग 25,000 species all over the globe present है। इसके अलावा इसके अंदर, अ, सी-, सीलोकेंस और लंग फिशेज हैं, इसकी 8 स्पीशीज टोटल वर्ल्ड के अंदर प्रेजेंट है। दूसरा जो ग्रुप है वो एम्फीबियंस। एम्फीबियंस कॉर्डेट्स के 9% प्रोपोर्शन बनाते हैं, जिसके अंदर, अ, salamanders 415 species, frogs and toads 4300 species और सिसिलियंस 165 स्पीशीज इंक्लूड होते हैं। उसके बाद अगला कंट्रीब्यूशन 13% रेप्टाइल्स के द्वारा किया जाता है, जिसके अंदर lizards, snakes, crocodiles, turtles and tortoises आते हैं।
बर्ड्स कॉर्डेट्स का 17 परसेंट भाग बनाते हैं और बर्ड्स की लगभग 9000 species all over the globe present है। मैमल्स 8 परसेंट और इनकी कितनी स्पीसीज है? 4500। अगर हम बात करें प्रोटोकॉर्डेट्स की तो प्रोटोकॉर्डेट्स बनाते हैं फोर परसेंट, जिसके अंदर यूरोकॉर्डेट और सिफिलोकॉर्डेट आता है। मतलब जैसे हम इसके सबसे बड़े ग्रुप की बात करें तो ट्यूनिकेट्स एंड लेंसलेट्स, तो 2022 स्पीसीज। इसके अलावा साइक्लोस्टोम्स जो हैं, जिसके अंदर हैगफिशेज और लैम्प्रेज आते हैं, इनकी 80 स्पीसीज प्रेजेंट है, अवेलेबल है। साइज ऑफ कॉर्डेट्स, तो कॉर्डेट्स का नंबर इतना ज़्यादा नहीं अगर हम कंपेयर करें मोलस्का से, आर्थ्रोपोडा से, लेकिन ये फिर भी इकोसिस्टम के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो सबसे बड़ा जो कॉर्डेट होता है वो होता है ब्लू व्हेल, जिसका लेंथ लगभग 35 मीटर हो सकता है। इसके बाद वेल शार्क जो होता है इसकी लेंथ 15 मीटर होती है। अगर हम सबसे छोटे कॉर्डेट की बात करें तो वो एक फ़िश होती है फिलिपीन गोबी, जिसकी साइज होती है केवल 10 मिलीमीटर्स। इकोलॉजी ऑफ कॉर्डेट्स, तो Phylum Chordata जो है ये सबसे लास्ट Phylum है एनिमल किंगडम का, और ये एनिमल किंगडम का सबसे सक्सेसफुल, मोस्ट सक्सेसफुल Phylum है। कॉर्डेट्स जो है ये सभी प्रकार के हैबिटाट के अंदर पाए जाते हैं और जितने भी मोड्स ऑफ एग्जिस्टेंस है, जितने भी हैबिटाट्स हैं, उन सभी के अंदर रहने के लिए सूटेबल होते हैं, उन सभी में रहने के लिए अडेप्टेड होते हैं। तो ये इवन अगर हम बात करें इनकी अडेप्टिविटी की, तो ये आर्थ्रोपोडा से भी ज़्यादा सक्सेसफुल है। अगर हम आर्थ्रोपोडा से अगर इनका कंपेयर करें तो आर्थ्रोपोडा का तो वन टेंथ है। अगर हम इसके न्यूमेरिकल स्ट्रेंथ की बात करें तो इसका वन टेंथ होता है, लेकिन फिर भी क्या होते हैं ये आर्थ्रोपोडा के कंपैरिजन में ज़्यादा सक्सेसफुल है। तो ये हर प्रकार के हैबिटाट के अंदर, जैसे ओशियन के अंदर, फ्रेश वाटर के अंदर, एयर के अंदर, ठीक है, और लैंड के सभी पार्ट्स के अंदर पाए जाते हैं, पोल से लेके इक्वेटर तक, मतलब ध्रुव से लेकर विषुवत रेखा तक हर जगह पे कॉर्डेट्स देखने को मिलते हैं। तो अगर हम बात करें बर्ड्स और मैमल्स की, तो बर्ड्स और मैमल्स जो होते हैं वो तो कोल्डेस्ट एनवायरनमेंट के अंदर भी देखने को मिलते हैं, क्योंकि इनकी बॉडी का टेम्परेचर कांस्टेंट होता है, ये वार्म ब्लडेड होते हैं। तो ये जो करैक्टर है ये बाकी एनिमल्स के अंदर नहीं पाया जाता है, इसलिए बर्ड्स और मैमल्स है तो ये तो और भी ज़्यादा अडेप्टिव और भी ज़्यादा सक्सेसफुल है। लोअर कॉर्डेट्स मरीन होते हैं, समुद्री जल में ही पाए जाते हैं। फिशेज एक्वाटिक होते हैं, मरीन भी होती हैं, फ्रेश वाटर भी होती हैं। और हायर कॉर्डेट्स जो हैं जैसे रेप्टाइल्स हैं, मैमल्स हैं, तो ये प्रिडोमिनेंटली कैसे होते हैं, टेरेस्ट्रियल होते हैं, लैंड के ऊपर पाए जाते हैं। सी वाटर एम्फीबियंस देखने को नहीं मिलते हैं, मतलब एम्फीबियंस जो होते हैं वो सी वाटर के अंदर नहीं पाए जाते हैं, ये हमेशा फ्रेश वाटर होते हैं।
कोई भी बर्ड परमानेंटली वाटर के अंदर नहीं रहता है, लेकिन कुछ एम्फीबियंस, रेप्टाइल्स और मैमल्स, तो ये वाटर के परमानेंट रेजिडेंट्स होते हैं। जैसे हम आगे इनका क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे, एग्जाम्पल पढ़ेंगे, तो हमें देखने को मिलेगा कि इनकी कुछ एक्वेटिक फॉर्म्स भी होते हैं जो परमानेंटली वाटर के अंदर रहते हैं। अधिकांश ट्यूनिकेट्स सेसिल होते हैं। सेसिल का मतलब एक जगह पे फिक्स होते हैं, मूव नहीं करते हैं। और जितने भी कॉर्डेट्स हैं वो फ्री लिविंग होते हैं, स्वतंत्र जीवी होते हैं, और कोई भी कॉर्डेट पैरासिटिक नहीं होता, स्ट्रिक्टली पैरासिटिक नहीं होता है। अब हम बात करते हैं कॉर्डेट, Chordata के तीन फंडामेंटल कैरेक्टर्स की। तो पहला कैरेक्टर है dorsal hollow nerve cord. Dorsal hollow nerve cord. अगर हम बात करें नॉन कॉर्डेट्स की तो उनके अंदर नर्व कॉर्ड पाया जाता है, लेकिन वो वेंट्रल होता है और वो सॉलिड होता है। कॉर्डेट्स के अंदर पाया जाने वाला नर्व कॉर्ड कैसा होता है? डोर्सल और होलो होता है। यह एक्टोडर्म से बनता है। तो एक्टोडर्म के अंदर न्यूरल ट्यूब बनती है, न्यूरल प्लेट बनती है, न्यूरल प्लेट से न्यूरल ट्यूब बनती है, जिसके अंदर क्या पाया जाता है? न्यूरोसील। अगर हम वर्टिब्रेट्स की बात करें तो नर्व कॉर्ड जो होता है ये आगे की तरफ एक वेसिकल का फॉर्मेशन करता है, सेरिब्रल वेसिकल या ब्रेन का फॉर्मेशन करता है, और पीछे की तरफ ये क्या बनाता है? Spinal cord. दूसरा जो कैरेक्टर है वो है नोटोकॉर्ड, जैसे कि हम बात कर चुके हैं पहले ही। नोटोकॉर्ड जो होता है वो कुछ फॉर्म के अंदर परसिस्ट करता है और कुछ फॉर्म के अंदर ये परसिस्ट नहीं करता, अधिकांश फॉर्म के अंदर ये परसिस्ट नहीं करता है। नोटोकॉर्ड को या तो वर्टिब्रल कॉलम के द्वारा रिप्लेस कर दिया जाता है या फिर वर्टिब्रल कॉलम के द्वारा इसको कवर कर लिया जाता है। तीसरा जो कैरेक्टर है वो फेरेंजियल गिल स्लिट्स। तो ये जीवन की किसी न किसी अवस्था के अंदर फेरेंजियल गिल स्लिट्स भी देखने को मिलते हैं। तो ये सारी फॉर्म्स के अंदर ये भी परसिस्ट नहीं करते हैं, प्रिमिटिव फॉर्म्स के अंदर ये परसिस्ट करते हैं। तो इस प्रकार तीन बेसिक कैरेक्टर, तीन फंडामेंटल कैरेक्टर है। पहला है डोर्सल होलो नर्व कॉर्ड, दूसरा है नोटोकॉर्ड और तीसरा है फेरिंजियल गिल स्लिट्स। इसके अलावा अगर हम बात करें एक पोस्ट एनल टेल की, तो नॉन कॉर्डेट्स के अंदर अगर हम बात करें तो जो एनस होती है वो टेल के बाद खुलती है, या तो टेल होती नहीं है या फिर वो एकदम लास्ट में खुलती है। और यहाँ पे क्या होता है कि एक थोड़ा सा पार्ट एनस के बाद भी प्रेजेंट होता है जिसको हम क्या बोलते हैं? टेल। तो टेल यहाँ पे कैसी होती है? Post anal. कुछ कैरेक्टर्स ऐसे हैं जो कॉर्डेट्स और हायर नॉन कॉर्डेट्स के अंदर कॉमन होते हैं, जैसे एक्सिएशन। तो एक्सिएशन का मतलब होता है कि जैसे जो एनिमल्स होते हैं इनके अंदर एक एंटीरियर पार्ट होता है, एक पोस्टीरियर पार्ट होता है, तो इसको हम क्या बोलते हैं? एक्सिएशन। अब क्योंकि इनके अंदर एक्सिएशन पाया जाता है तो इस वजह से इनके अंदर सिमेट्री कौन सी मिलेगी? बायलेटरल सिमेट्री। जो हायर नॉन कॉर्डेट्स और कॉर्डेट्स इनके अंदर ट्रिप्लोब्लास्टिक कंडीशन होती है, मतलब तीन जर्म लेयर होती है, एक्टोडर्म, मीजोडर्म, एंडोडर्म। अगर हम बात करें सीलोम की तो हायर नॉन कॉर्डेट्स और कॉर्डेट्स के अंदर ट्रू सीलोम पाई जाती है। तो हायर नॉन कॉर्डेट्स के अंदर जैसे हम बात करें तो साइजोसिलस और एंटीरोसिलस दो टाइप की सिलोम होती है तो अधिकांश हायर नॉन कॉर्डेट्स के अंदर साइजोसिलस होती है। और अगर हम कॉर्डेट्स की बात करें तो इनके अंदर एंटीरोसिलस सिलोम पाई जाती है मतलब दोनों के अंदर ट्रू सिलोम होती है। अगर हम बात करें मेटामेरिज्म की तो हायर नॉन कॉर्डेट्स और कॉर्डेट्स दोनों के अंदर मेटामेरिज्म देखने को मिलता है। तो मेटामेरिज्म का मतलब होता है कि बॉडी का सेगमेंट्स के अंदर खंडों में विभक्त होना। सेगमेंट्स के अंदर डिवाइडेड होना। तो अगर हम बात करें कॉर्डेट्स की तो कॉर्डेट्स के अंदर बाहर से तो कोई सेगमेंट देखने को नहीं मिलता है, लेकिन जैसे हम कुछ पार्ट्स की बात करें, जैसे कि वर्टिब्रल कॉलम है, कशेरुक दंड है तो कशेरुक दंड के अंदर वर्टिब्री देखने को मिलती है, कशेरुकाएँ देखने को मिलती है, उनके अंदर जॉइंट्स देखने को मिलते हैं। तो इस वजह से क्या होता है, हम बोल सकते हैं कि कॉर्डेट्स के अंदर भी मेटामरिज्म देखने को मिलता है। हायर नॉन कॉर्डेट्स और कॉर्डेट्स दोनों के अंदर ही अगर हम ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की बात करें, संगठन के स्तर की बात करें तो उसको आ, कौन से टाइप का संगठन का स्तर मिलेगा यहाँ पे, organ system level of organisation. अब Chordata जो है वो आ, दूसरे जो फाइला है इससे कुछ एडवांस्ड है। तो ये कौन से कैरेक्टर है जो इसके अंदर एडवांस्ड है? तो पहला है लिविंग एंडोस्केलेटन। तो इससे पहले के जो एनिमल्स हैं इनके अंदर या तो एंडोस्केलेटन होता नहीं या फिर वो लिविंग नहीं होता है, इकाइनोडर्मेटा को छोड़कर लिविंग एंडोस्केलेटन नॉन कॉर्डेट्स के अंदर नहीं मिलता है। Chordata के अंदर लिविंग एंडोस्केलेटन मिलता है। तो एंडोस्केलेटन जो होता है इनका वो बॉडी के साथ ग्रोथ करता है, तो इस वजह से क्या होता है उसको बार बार से वो बॉडी की ग्रोथ के अंदर एक बैरियर की तरह काम नहीं करता है और उसको बार बार से सेड करने की ज़रूरत नहीं होती है, बार बार से उसको फॉल ऑफ होने की या फिर उतरने की ज़रूरत नहीं होती है, वो बॉडी के साथ ग्रो करता रहता है। एफिशिएंट रेस्पिरेशन, तो अगर हम एक्वेटिक फॉर्म्स की बात करें तो वो गिल्स के द्वारा रेस्पिरेशन करता है, अगर हम टेरेस्ट्रियल फॉर्म की बात करें तो लंग्स के द्वारा रेस्पिरेशन करता है। तो इसलिए इनका जो रेस्पिरेशन होता है वो एफिशिएंट होता है। लंग्स जो लंग्स के अंदर ब्लड की सप्लाई अच्छी होती है, इस वजह से बॉडी का हर पार्ट जो होता है वो ऑक्सीजन आसानी से रिसीव कर सकता है। गैसियस एक्सचेंज होता है, गैसों का जो आदान प्रदान होता है वो बहुत ज़्यादा एफिशिएंट होता है। अगर हम इंसेक्ट्स फॉर एग्जांपल इंसेक्ट्स की बात करें तो उनके अंदर ट्रैकियल सिस्टम पाया जाता है, वो भी एफिशिएंट होता है, लेकिन वो एक छोटी बॉडी के लिए एफिशिएंट है। अगर हम बात करें इतनी बड़ी बॉडी की, कॉर्डेट्स से अगर जो वो नॉन कॉर्डेट का कंपैरिजन करें तो उससे काफ़ी बड़े होते हैं, तो वहाँ पे ट्रैकियल सिस्टम काम नहीं कर सकता। तो इस वजह से यहाँ पे गिल्स का फॉर्मेशन हुआ, लंग्स का फॉर्मेशन हुआ, तो ये एफिशिएंट रेस्पिरेशन करता है, रेस्पिरेशन का एफिशिएंट होता है। तो ये Chordata है, दूसरे Phylum की तुलना में इसके ऊपर ये कैरेक्टर एडवांस्ड है। एफिशिएंट सर्कुलेशन, तो बॉडी के जो डिफरेंट पार्ट्स होते हैं इनके अंदर ब्लड वेसल्स की सप्लाई अच्छी होती है, तो इनका सर्कुलेशन बेटर होता है। सेंट्रलाइज नर्वस सिस्टम, तो ये भी एक कैरेक्टर है जो कि Chordata के अंदर दूसरे Phylum की तुलना में एक एडवांसमेंट है।
अब हम Chordata और नॉन Chordata को कंपेयर करेंगे। तो पहला कैरेक्टर अपना सिमेट्री। Chordata के अंदर सिमेट्री मिलती है बायलेटरल, नॉन Chordata के अंदर रेडियल, बायरेडियल, बायलेटरल या फिर एसिमेट्रिकल भी हो सकते हैं, सिमेट्री नहीं भी हो सकती है। दूसरा कैरेक्टर मेटामेरिज्म, तो कॉर्डेट्स होते हैं ट्रू मेटामेरिज्म शो करते हैं, नॉन कॉर्डेट्स या तो ट्रू मेटामेरिज्म होती है या स्यूडो मेटामेरिज्म या फिर इनके अंदर मेटामेरिज्म नहीं पाई जाती है। पोस्ट एनल टेल Chordata के अंदर यूजुअली देखने को मिलती है, नॉन Chordata के अंदर पोस्ट एनल टेल नहीं पाई जाती है। ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, Chordata के अंदर ऑर्गन सिस्टम ग्रेड होती है, नॉन Chordata के अंदर protoplasmic, cellular, tissue grade, organ, organ system सभी प्रकार की ग्रेड्स देखने को मिलती हैं। जर्म लेयर, तो Chordata जो होते हैं ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, नॉन Chordata डिप्लोब्लास्टिक भी हो सकते हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक भी हो सकते हैं। सिलोम, कॉर्डेट्स ट्रू सिलोमेट होते हैं और नॉन कॉर्डेट के अंदर ए सिलोमेट भी आते हैं, स्यूडो सिलोमेट भी आते हैं और ट्रूली सिलोमेट भी आते हैं। लिम्ब डेरिवेशन, तो Chordata के अंदर लिम्ब जो होते हैं वो कई सेगमेंट से डिराइव होते हैं और नॉन Chordata के अंदर सेम सेगमेंट से लिम्स डिराइव होते हैं, सेम सेगमेंट से लिम्स निकलते हैं। नोटोकॉर्ड Chordata के अंदर किसी न लाइफ की किसी न किसी स्टेज के अंदर ये प्रेजेंट होती है और वर्टिब्रेट्स के अंदर क्या होता है, इसको बैकबोन, बैकबोन जिसको हम क्या बोलेंगे, वर्टिब्रल कॉलम के द्वारा रिप्लेस कर दिया जाता है। नॉन Chordata के अंदर नोटोकॉर्ड या बैकबोन नहीं पाई जाती है। अगर हम गट की पोजीशन की बात करें, एलिमेंट्री कैनाल की पोजीशन की बात करें, तो यह नर्व कॉर्ड के वेंट्रल में पाई जाती है और अगर हम नॉन Chordata की बात करें तो यह नर्व कॉर्ड के डोर्सल में पाई जाती है। फेरिंजियल गिल स्लिट्स Chordata में लाइफ की किसी न किसी स्टेज में ये प्रेजेंट होती है और नॉन Chordata के अंदर ये एब्सेंट होती है। एनस, तो एनस जो होती है यह Chordata के अंदर लास्ट सेगमेंट से पहले ओपन होती है और नॉन Chordata के अंदर ये लास्ट सेगमेंट लास्ट सेगमेंट भी ओपन होती है या फिर एब्सेंट होती है। ब्लड वेस्कुलर सिस्टम Chordata के अंदर क्लोज टाइप का होता है, नॉन Chordata के अंदर ओपन, क्लोज्ड या फिर एब्सेंट भी होता है। अगर हम हार्ट की बात करें तो Chordata के अंदर हार्ट वेंट्रल भाग में होता है और नॉन Chordata के अंदर डोर्सल, लेटरल या फिर एब्सेंट होता है। डोर्सल ब्लड वेसल, तो Chordata के अंदर ब्लड जो होता है पोस्टीरियरली फ्लो होता है और नॉन Chordata के अंदर ब्लड जो होता है वो एंटीरियरली फ्लो होता है। हिपैटिक पोर्टल सिस्टम Chordata के अंदर प्रेजेंट होता है, नॉन Chordata में एब्सेंट होता है। हीमोग्लोबिन, तो Chordata के अंदर हीमोग्लोबिन आरबीसी के अंदर पाया जाता है और नॉन Chordata के अंदर ही प्लाज्मा में पाया जाता है अथवा एब्सेंट होता है। रेस्पिरेशन, तो Chordata के अंदर रेस्पिरेशन गिल्स या लंग्स के द्वारा किया जाता है और नॉन Chordata के अंदर बॉडी सरफेस, गिल्स या ट्रैकी जैसे कि इंसेक्ट्स में देखने को मिलता है, इनके द्वारा किया जाता है। नर्वस सिस्टम Chordata के अंदर होलो होता है और नॉन Chordata के अंदर ये सॉलिड होता है। अगर हम ब्रेन की बात करें तो Chordata के अंदर फेरिंक्स के डोर्सल भाग में हेड के अंदर ब्रेन पाया जाता है और नॉन Chordata के अंदर ये फेरिंग्स के ऊपर पाया जाता है या फिर एब्सेंट होता है। नर्व कॉर्ड की बात करें तो नर्व कॉर्ड Chordata के अंदर सिंगल होता है, डोर्सल होता है और गैंग्लिया इसके अंदर नहीं पाए जाते हैं। नॉन Chordata के अंदर यह डबल होता है, वेंट्रल होता है और इसके अंदर सामान्यतः गैंग्लिया पाए जाते हैं। सेगमेंटल नर्व की अगर रूट की बात करें तो Chordata के अंदर यह डोर्सल होता है, डोर्सल और वेंट्रल जो रूट्स होती है वो सेपरेट होती है, नॉन Chordata के अंदर ऐसा नहीं होता है। रिप्रोडक्शन, Chordata के अंदर रिप्रोडक्शन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन प्रीडोमिनेंट होता है, सामान्यतः सेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखने को मिलता है और नॉन Chordata के अंदर हमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन ज़्यादातर देखने को मिलता है। रीजनरेशन पावर Chordata के अंदर यह पुअर होता है, इतना रीजनरेशन की पावर इतनी अच्छी नहीं होती है। नॉन Chordata के अंदर रीजनरेशन की पावर अच्छी होती है। बॉडी टेम्परेचर की बात करें तो Chordata जो होते हैं कोल्ड अथवा वार्म ब्लडेड होते हैं, तो जो एवीज है और मैमल्स ये वार्म ब्लडेड होते हैं, बाकी सारे कोल्ड ब्लडेड होते हैं और नॉन कॉर्डेट सारे के सारे कैसे होते हैं, कोल्ड ब्लडेड। तो ये था अपना Phylum Chordata, इसका डेफिनेशन, इसकी डाइवर्सिटी और नॉन Chordata से इसका कंपैरिजन। तो नेक्स्ट क्लास के अंदर हम इसका जनरल कैरेक्टर्स और आउटलाइन क्लासिफिकेशन देखेंगे। So that's all we have in this class. Thank you so much.